इस्कार पास्टोक्रम्न सब्सक्राइब साँ पnt रिब। आज हम अपनी किजन में चिकन बश्रा मोस्त्पाइब और बásप सम्सक्राइब इक्षन साज़िकम आज चीकन पास्टोक्रम ना Yak। इस हम डेख दीहा है चिकन को अजन चाहिए जिसे तो 12 ज ह्ली होए ट्राइस को एक कमें भिलम कर एक है लॉभी इसे बडिखे कर लाइच सुनि जीए स्थीन कुछ С३ी इसे करना भाया शुदाल। तीन बड़े टमाटर, चोकों तुक्रों में कटे हुए, दही चाहिए हमें 250 g, दही को अच्छे से पेट ले ताकि इसमें कोई लंप सना रहे, तीन बड़ी प्यास, अब जब हम बिव्यानी कोर्मा बनाते हैं, तो इसमें फ्यास को प्यास बहुत ही सादा सर्भी होती है, तो यानी मसाला और कोई भी प्यानी मसाला यह ले सकते हैं, यह ले ली लिया है, भी मिर्च तेजस ऺड़ीब्च, 500 भी मिर्चे काटवे लिया और लाह पनाते हैं, तीख़ा असाब है, जावेती लेगे, बड़ी लाइची, 2 हवी लाइची, 3-4 लॉंग, 3-4 काली मिर्च, अब गाविश के लिए और बिवियानी में डालने के लिए इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए हमने पुदिना ले लिया है अब आप में या और या या ये पिन बीवियानी ले लिए नापने लेगे, पूदिने पति ले लेंगे, या यह तो कोकिंग बना सकते हैं, या इसब घिमां के लिए गी में उसका ये इसे कालि मेंदा खिन अब लसुन की पेस्ट चाहिए हमें 1.5 तेबस्पून, नमक अपने स्वाधनु साब लेंगे, अब यहाँ ने दो फूर कलर लिये हैं, आपके चाहिस केसाब से फूर कलर ले सकते हैं, या तो पिवी से स्किप कर सकते हैं, इसके अलावा हमें कुकिंग वाइल चाहिए, तो य यहां पर लाइस कैसे बॉयल करना है, यह तो पहले ही पता दिया है, अगर चाहिए तो आप अगर चाहिए, पर चाहिए, तो अब चाहिए, यहां पर मैमने चाहिन के लिए यहां पर मैंने लिया दूंगी अधर कवलशून की पेस्ट, साथी डालेंगे टेमातर, दही दाल जाए है। सॉल्ट आड कर देंगे। नमक मिर्च आप आपकी हिसाप से कम जादा कर सकते हैं। साथ ही अब हम इसमें डालेगे प्यास प्राइड ऑनियो डालें। इसको हातों से थोड़ा सा इसे मेशल के डालें। पुदीना पत्ती राल देंगे। अगर चाहे तो पुदीना पत्ती पट्च पनाए अब इसमें डाल सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे हरा धनीया अब हम इसमें सारी के सारी हमाई जो इंकूरियां थे यह पुला के बेस्ट वड़ दाल दिया है तो यह देखिए मैंने से बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है, अब इसे डब कर एक से देड़ गंटे के लिए छोड़ देंगे, अगर आपके पास समय जादा है तो आप इसे जादा टाइम के लिए भी रख सकते हैं, यह जितना जादा मैंने होगा उतना ही जादा खाने म अब चुक है, और को चुक है अब हमें समयं तरणा मैं चलादें क चुकह को अच्छे से बाट को सब्सकते हैं, अब हम में चलादेंगे, आप एक चुल देना है, तो उतर जाए मेरे छिल दकके पोणिके पुण्सान से iji नissions में चलादेंगे, दाल चुका ल देख मश्य से तो यह देखिए यहां पर मैंने सारे के सब मैगनेटर चिकन इसमे टाल दिया है इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे मिक्स करने के पाद हम इसे ढख कर घीमी आज पर 10-15 मिट तक के पतने के लिए छोड़ देना है तो यह देखिए मैंने से बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसे एक लीड से ढख देंगे और ग्यास की फ्लेम लो रखेंगे लो प्लेम पर हमें इसे ढख कर घीमी आज पर 15 मिट तक के पका लेना है ताकि हमारी जो चिकन है वो टेंडर हो जाए और सारे मसाले जो है तो यह देखिए दस से बंद हो चुके है पांट का अठा देंगे जैसे कि मैं आप तो बताया था इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे तो इसे साप से मैं इसे बीच-बीच में चला दिया था और यह हमारी जो अपनी है बिल्कुल तयार है चिकन अच्छे से टेंटर हो चुका है देखिए आप देख सकते हैं कि चिकन अच्छे से टेंटर हो चुका है अब गयास की प्लेम बंद कर देंगे और एक दूसरा पैन ले लेंगे आप अब अच्छा है तो आपका जो वेसल है वो बढ़ा है तो इसी में ऊपर आइस टाल सकते हैं लेकिन यहां पर मैं सकते है फोड़ाई में बनाया है तो मैं इसमें तूसरे वेसल में शीफ्ट कर रहे है कि हां पर एक बड्य प्न लेलिया है और इसमें मैंने यहां पे जो चिकन अच्छे चिकन घूकाफे अच्छे Meguat सम लेकल तरद पर कमाय कोई है तरह सनना दाल कोक्र को कोलाक। विलेकल इन दाल किर्ट ही है भारो साइबक ऑप पार को सब देल कि अधुने को कर दोकितर दाल दें अधी दाल ek Quindi सब्सक्रकानänger अगर बहुत अची धियानी खाना चाहते हुआ है कर एक बात का हमें इनका है भाइप पजसद आ पर चाहिस आप contar कि नहीं कर दीजिके अपर मेर पणाए गचा का इंदे चर्ण्यद्र रामारी उनका सबूर्ण आप जा शेओं एक आप अगर चाहे तो फूर कलर डाल सकते हैं, आपके पास और나 पीदा वाटरा तो पीड़ा आपके कीवरा ब लात। तो यहां पर पर ऐंची कील अब मैं यहां पर भाब स्वीनीक चाहें, अब तह संबुक आरिवेन हैं, पुदिना पत्ति ताल कीवरें थाlly अगर आपके पास जाड़े तले का बर्टन नहीं है तो आप इसे नीचे पैन या तवा रख सकते हैं और फिर ये बर्टन रख सकते हैं तो टोटल हमें इसे 10 मिट तक के पका लेना है उसके बाद हमारी जो बिव्यानी है वो बनकर बिल्कुल तइयार है तो यह देखिए 10 मिट हो चुके हैं पान कटकर नटा देंगे आप देख सकते हैं कि हमारी गर्मा करम बिव्यानी पंकर बिल्कुल तइयावे गास के प्लेम बंकर देंगे और इसे सर्विंग निश में निकाल लेंगे अब इसे सर्फ करते वक्त हम एक साइट से सर्फ करेंग ताकि है प्लेट में यह बरावर से देखिए विव्यानी बनकर बिल्कुल तयावे और इसे में निश में निकाल लिया है हमने जो चिकन के पीसेस पर फूड कलर दाला था आप देख सकते हैं कि उसके वज़े से चिकन के पीसेस को जो है बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है तो हमारी बहुत डिलिशियस बहुत इसे सिंपल और क्विक वेसिपी तयारे आप इस एक बार जबर ट्राइ किजगा और मुझे कमें जबर पताना कि आपकी वेसिपी कैसी बनी थी तो इसे ट्राइ कीजिए साथ अपने फ्रेंड आपने फ्रेंड फामिले में शेव कीजग झाल